असलाम एलेकुंट फ्रेंड आज हम RSA 7 का लक्चर नमर ट्वंटीवन स्टाट करेंगे यह है जो मारपा लेक्चर इसका जो है पिर हमने उसको देखा था कि एनका उसको किसे difference इस तीा उसके और मैं और में क्या फार्क है वह हमने देखा था इसके लावा फिर हमने साह्माग के थिरू हमें share को एक्सेस किया था कि मौंट कि सण कैद मांड आप कि साक की सिरूक फिर रीमौट सİर्ड पर एक्सेस की जाता है ど règles अचेस की कि सिरू की जाता है पिर अधिर्द्द्द्द के थ३ूरू भी हमने संभाग-Shiair को मांड किया था ज हम star करें के lecture No.21 इसके अंधर हम स्टार्ट लेशन की किक्सर्ट इंस्ट्रॉलेशन किया है हमां अरprise के पास cake start is an automated installation method used primarily by redhead enterprise linux and other fedora fedora में भी कार सकते हैं spin-off such as centos oracle linux और different जितनी भी linux हम सब में kickstart installation यूज़ कर सकते हैं kickstart क्या होते हैं कि हम epks file आपने सर्वर मचीन के ओपर बैट कर अपने डिफ्रेंट एप्लिकेशन को यूज़ करते हूं है यौपे लैइन कार्ड को यूज़ करते है, अपने क्लीट के साइड क्यूपर, FTP Circ auss गज्वर को यूज़ करते हूं कर सकते हैं, FTP अब करते हैं। दिफेंट मैठ obten adesso किसी भी मैठेट कि दुओ आप लेकिन कर सकते हैं। लेकिन आप इंस्टालेशन वृब कर सकते हैं यह डिपेंड करता है शारे आपकी land card के उपर, आपकी network speed के यह बन डेट्शर के आपकी network speed की जो land लगा है है फिदी लकाल का लगा है है उसके मुटाबिक 2 ऊपर इनेरे इसके इसके आप 5 के उपर कर सकते हैं तैनेरे पर इसी तरह आप सवान इंस्टालीशन कर सकते हैं मोट साइड के उपर करने हैं पता था शाए करना है इसके लावा कौन को सा करना है इसके लावा और कौन को सी कफिग्रेशन करनी है वह हम सारी एक ही फाइल के अंदर इसको पता देते हैं कि यह जी यूजर नेम का यह जी रूट का पासवाट होना चाहिए और यह जी पैकेज इस इंस्टालेशन होने चाहिए इसके लावा होड मैं जो अदर इंस्टालेशन करनी है कौन सी हार्डिस रखनी है कितनी साइस के ही है इस सारी सारी आप इसको एक फाइल में उपता जाते हैं जब आप किकस्टार्ट के थरूँ इंस्टालेशन करते हैं तो सारी आटोमेट इंस्टालेशन हो यह थी हमें खुछ से कुछ नहीं करना पड़ता थर्स किकस्टार्ट इंस्टालेशन अलाव सिस्टेम अधिस्टार्ट इंस्टार्ट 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 इंस्ट सप्टीप एक उपर बेड़का उसरा एक फाइल क्रेड कर लें तो हम यूज़ कर सकते हैं और https सर्वर यूज़ कर सकते हैं अब इन में से कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं लोकल इंस्टालेशन के लिए किकस्टार्ट इंस्टालेशन के लिए किकस्टार्ट इंस्टालेशन की फाइल किसे रहे करने से पहले एक फाइल को क्रेट करना है क्रेटा किकस्टार्ट फाइल, make the kickstart फाइल, available on removal media और a hard drive और a network location जितनी भी यह NFS, FTP, HTTP और HTTPS यह सारी हमारे पार network locations के अंदर आज़ाती है रिमूवल मीडिया में हमारे पास लोकल डीवडी आएती है यह यूसबी आएती है और हार्ड ड्राइव में हमारे पास हार्ड ड्राइव आएती है क्रेट बूट मीडिया उसको फिर बूट मीडिया बनाना है which will be used to begin the installation ताके मारे इस्टालेशन स्टार्ट हो सके make the installation source available फिर उसको बताना है कि उसकी सोर्स अबल जो इसकी installation file है जो kickstart की installation file है जो हमने create की है वह कहांँ हमें पड़ी है इसकी location की है उसके बाख kickstart start हो जीगा आगे इंस्टालेशन की स्टार्ट होजएगी research एक स्टार्ट हो预 lens के इसे पहले सबसे पहले इदर आते हैं मशीन वेपर route reference question 擊 start का जो टॉपिक हमार पाप चाप्टे रहे किक स्टार्ट का एक यदे हम नहीं का जाएगा कि आपने किकस्टार्ट इंस्टालेशन करनी है आपको आरडी जो मशीन मिलेगी वो आपको किकस्टार्ट इंस्टालेशन के थ्रू ही मिलेगी कि आपको जो मशीन दी गई होगी जिसके उपर आपने लैब करनी है वो सारी सारी आपको किकस्टार्ट के थ्रू जो क्योंजी है वो हमारे पर //root के अंदर मैं लs करता हूं यहां पर एक फाइल बनी है Anaconda-ks.cfg यह फाइल तब बनती ही create होती है यह असल में हमारे पकिक्स्टार इंस्टालेशन की यह फाइल होती है जो रेंट टाइम के ऊपर जब हम इंस्टालेशन करते हैं तब इंस्टालेशन के दुरान यह हमारे फाइल क्रेट हो यह थी इनकोंडाद डैज इसके अंदर किया कि information होती हुआ हम आपको दिखा जिता हूँ Anaconda असल में Anaconda हमारे पर Linux का इंस्टालर भी है जो हमारे पर पूरी Linux का ऑप्रेटिंग सिस्टेम इसको इंस्टाल करता है उसका नाम Anaconda है तो वही Anaconda अपनी file create करता है किकस्टर इंस्टालेशन के लिए हम जब हमने किकस्टर इंस्टालेशन करनी है तो हम इस file को भी इस file को यूज कर करके इंस्टालेशन कर सकते हैं या हम manually अपनी file लग से भी create कर सकते हैं तो इसको open करता हूँ सबसे पहले हमारे पास कुछ information है कि हमारे पास के हमारे पास जो है यह हमारे पास repo किया है पड़ी यह उसका नाम किया है उसका base URL किया है slash run slash install repos add-ons high availability उसके बाद यह कुछ authentication कौन से यूज़ करनी है इसके लावा कहता है use CD-ROM installation media यानि installation media के लिए जो हमने क्या यूज़ किया था क्या कौन से इसका run level है यह इसका system टारगट है कौन से हमारे पास ग्राफिकल टारगट है इसके लावा run the first agent on the first board यानि कि हमारे पास जब first board किया था तो हमारे पस क्या आया था first board is equal to enable ignore disk is equal to only SD है कि हमारे पास इसको ignore कर दिया गया था keyboard के layout किया हमारे पास होना चाहिए वो US होना चाहिए system language क्या होनी चाहिए हमारे पास यह हमारे पास system language आगी network information कि हमारे पास कितने land card लगे हुए है उनकी network information किया है पहला जो land card लगा हुए इसकी जो device name है जो इसके land card का नाम है जो machine को पर हमारे पास शो हो रहा है तो जब हम if config करते हैं तो यह name आ रहता है इसको जो ip मिल रहा था वो by default किस से मिल रहा था dhcp के थूप और यह इस पर ipv6 config भी enable हुआ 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 है यह हमारे पस किया active state में है इसके लावाद दूसरा हमारे पर network portion है यह on boot time is equal to off है यानि इसको on boot time पर यह enable नहीं है जब भी machine start होगी restart होगी तो इसको इस network card के उपर ipsi नहीं होगा क्योंकि इसका on boot time इसका on boot off है उसके बाद हमारे पर नीचे root की information आए ते root password क्या है हमारे पर root का जो password सारा के सारा यह मेरे पास encrypted आ रहा है यह सारा यह encrypted क्या आ रहा है इनक्रिप्टेड एसचे 512 से encrypted हो रहे है एक encryption की different types है एक पांसो बारा है एसचे पांसो बारा है फिर system services कौन-कौन सी है न क्यों से और वया है ऑन गृफु है subscribe करते हो कौन सा घरकी है कौन सा कोरोन की नटीपी सर्वरर की हमर पस जू है कि जब इन्सटलिशन होी थे वह NTP server को भी मैंने installation time पर enable कर दिया था फिस मेरे पर system zones आ जाता है system zone कौन से है कौन सा मेरी machine को पर system zone set हुआ हुआ है installation को दुरान वह कौन सा एशिया कराची आ गया उसके अलाव मैंने installation को दुरान जब मैंने install की तो मैंने user नाम create किया था अली user create किया था इसका जो password हो सारा का सारा यह है यह भी हमारे पास encrypted कौन सी है पांसो बारे इनक्रिटिड में हुआ हुआ है फिर x window configuration information एक्स window configuration में मरपस क्या आज़ा ग्राफिकल इंस्टालेशन है सारी यह सारी एक्स config का मतलब है यह एक्स window का मतलब है कि हमार पर यहां पर कौन सी करनी है ग्राफिक का नहीं या भी मशीन भूत हो था मुझे क्वां सा टार्गेंड में सैट हो जाना चाहिए मुझे ग्राफिकल टार्गेंड में सैट हो जाना चाहिए इसका मतलब यह आइस раск्टर एक्स ऑन बूट उसके बाद system bootloader configuration इसका beootloader की configuration कौई कौण सी यह मेरे पाप bootloader है किस कौण सी partition पर हुआ है MPR partition की अपर हुआ हाओ है यह जासका boot sector वह कौण सी mbr है drive उसकी कौण सी sda है है उसकी जो partition हुई हुई है वह कौण सी हुई है LVM हुई इसकी मारे पद कुछ packages है इंस्टालिशन के दुरान के कोई कोई से पैकेज इंस्टाल होने चाहिए ग्राफिकल से रविड इंवार्मेंट बेश कोड़ डेक्स्टोप डेश देइड बगिंग डाल ढायलप फंड फॉन्स जीनम डेक्सटॉप यह सारे इसारे पैकेज इंस्टालेशन तुक्टाइम प नहीं आएगा इनेबल का मतलब यह जब भी मेरे पाइड की मिशीन क्रैश होगी तो वह सारी सारी information कहां जाएगी के डंक में जाएगी के डंक से मैं रीड कर सकता हूँ किस वज़े से क्रैश हुई है क्या इश्यू आ गया था यह सारा की से सारा information की के डंक के अंदर होगी जाएगी मैं दो सेह्फ करता हूँ सेफ नहीं करता में क्यों एड लकर देता हूँ फाइल को क्लोज कर देते है अब हम क्सुरा इंस्ट पर नारी करते की किस्टे इंस्टाल Alexandra की जाती है की स्टाइए की कि ऐसे यूजॉज होता है सबसे से मुशिन को पिंग करकर देख लेता हूँ मेरे मेरे मिक्छिन 1990 हो रही है थो मेरे मशिन एपkommen confident तो मैं इसके IP देख लेता हूं IP मारे पास किया है 172.16.2012.254 तो मैं इसमें पैकेज इंस्टाल करता हूं इसके पैकेज का नाम है system-config-kickstart इसको मैं करता हूं ये तो ये में पैकेज इंस्टाल हो गया किकस्टार्ट का तो मैं इसको open करता हूं किकस्टार्ट की configuration को इंस्टाल करने के लिए अब ये command मैं एक तो तरीका कार यही है कि मैं उस फाइल को एक तरीका कार तो यही है कि मैं इस फाइल को rename कर लूँ कर लूँ और जो जो मुझे required हैं चीज़ें जो जो मुझे चाहिए वो मैं इस फाइल के अंदर राइट कर दूँ और इस फाइल के थरू मैं इंस्टालेशन कर लूँ दूसरा तरीका कार यह है कि अब अपनी manually फाइल खुद को create कर रहें कि फाइल को create करते हुए कौँ पर चलाता हूं कमांड को तो मेरे पास एक graphical interface open हो जाएगा सबसे पहले मेरे पास पूछ रहा हूँ यहां पर default language किया है मैं इसको default language हमारे पर डिफरेंट किसम की languages आ रही है अब जों से यूज़ करना चाहते हैं आब इसको language यूज़ कर सकते हैं मैं एंग्लिज यूस से keyboard का सेंटेक्स किया कों सा keyboard हो ना जो इसका layout किया keyboard का हमार पर different किसम की बोर्ड के layout भी आ रहे हैं तो मैं तो US English time zone किया मेरे पास time zone मैं इदा set कर लेता हूं Asia क्राची अब अपनी country के साब से अपने region के साब से अपना time zone भी से यहां पर set कर सकते हैं तो मेरे पास मैं यहां है यहां यहां तो मैं यहां यह कर सकते हैं तो मैं यहांṁ समस्वाय कर सकते हैं आ इसके लाव bre 5 तिक कर दें दू वह योटिस ब्लोक मरपार बिर mai Road पासवर्डर क्र ना redhead मैं root का पास्वोर्ड देता हूu redhead उसके बाद कहता है कि इस पास्वورड को encrypt करना है तो अगर आपने encrypt करना है तो उसके लिए आपको encrypt note password पर चण करना है यह आपको लाजमे encrypt करना है बिना онkok के आपको पास बोगन नहीं करने देगा पास्वर्ट एक्स आप नहीं करेंगा उसके बाद में इसके बाद आता है रीबूट सिस्टम्स आफ्ट इंस्टालेशन अगर आप में इस्टालेशन के बाद में बाद मिशीन को रीबूट करना तो इस पर टिक कर दें करना नहीं करना जाते तो आप रहने दें इसके लावा में आप बाद में आब यहाँ पर उसके अपना सेट कर सकते तो में में इंटल ही है तो मैं इंटल ही सेलेक्ट करता हूँ तो मैं मिशीन को इस्टालेशन के बाद रीबूट कर देता हूँ अगर यहां पर यह दूसरी औप्शन पर्फॉर्म इस्टालेशन इंटेक्स मॉड ग्राफिकल इस डफॉल्ड अगर मैं तक्समोड करना है यानि सिर्फ कमान लाइन नहीं आए ग्राफि उसके बार इंस्टालिशन मेठेड है इसलेशन का मेठेड क्यों सा हो सह नज़ी है क्यों सा होना जाई की नफ्पा दूप के दूं कर नहीं ट्रू करने है या है यहां बेर यहां चाहिये हां चैक्तो आंट रूम ं कि कि थ्रूम कि निए हैं दिक umड अप्ड हाई रूं काका उं I am A सब्सक्राइब मेरे ज़ुन स्थाilly 煮ाए जब मैरे मिशीं सीटम इसको लिए इसका जो इसाथ कि आभी नीऊ इंस्टाल ऋ हुसके बाद आज़ दा grup के पर पासवąd लगाना यानि इसके बूट्लोडर के उपर पासव Landes लगाना वह यहां पर भी सट्रसे कर सकते हैं आज आपको पासहोर्टर और नहीं पर किसे की सम रही है इंस्ताल्लेशन बूट लोटर ऐने कि तुए तुच खञए पी पूर्ट रहा व कॉछ आपने इसके आलवा कोई और कोई बोट लोटर रहा है। on MBR यानि record यानि MBR master boot record के उपर आपने इंस्टाल करना है या इसके लावा कोई होर parameter है जिसके उपर आपने इंस्टाल करना है तो आप यहां पर select कर सकते हैं तो मैंने करना MBR के उपर के मेरे पर जो boot load रहा हो कहां पर install MBR के उपर उसके बाद partition information कि आपने partition information करनी है तो सबसे पहले मां रपस आए था master boot record क्या आपने master boot record को clear करना है या नहीं clear करना तो मैं कहाता है do not clear the master boot record कि किसी किसम का master boot record को clear ना किया जाए जो है as it is उसको रहने दिया जाए क्यूंकि हो तुर सकते हैं मैं जिस मेशीन के अपर का रहा हु उस सारा थो नियुन का अपर आ रही और की ओर शुला लाइक वीडोस का इंस्टाल हो यह कोई और कश हो वन उप्रेंटिक शुलाओ तो अगर मैं कलियन करूगा तो डियुल बूट अपरेटिसनं सिटम के लिए इसलिए मैं सका रोनोड क्लीन करना क्लीन नहीं करना key remove all existence I just proud के जिए इसको बेच्टेर prag हो किम आर इसको रूमब करते हैं नहीं करना जाते हैं तो आप नहीं generally इसको यूस करना जाता है जितनी Linux बनी हैं वो सारीक सारी रमूव में जाएंगी इसके लावा हुआ आव्य हो एक पार्टिशन नहीं क्रेड करते हैं एड करता हूं सबसे पहले पार्टिशन को सी यह निजे बूट बूट का साइज कितना है जिसके अंदर हमने MBR को क्या कहते हैं MBR वहाँ पास होना चाहिए सबसे पांपो ना चाहिए जिसमें हमारे पास बूट लोड और इंस्टाल होना चाहिए उसकी पार्टिशन साइज हों 55MB तो इसको as a set करते हूं को as a primary partition set और फार्मिट पार्टिशन जब यो Papazionberg यह पीखोसाई पाइफ कहा फॉर्मिट भी हो जाये मिर्प पर प्राटाट अगी एक ये मिर्प रखोột अब पर जाँ इसनागी इसका फॉर्मिट कर फॉर्मिट होंगी ईसका फॉर्मिट बिन इसकी फॉंड़ जिसत्व अमान पॉंटल ओर्सम है इसके बृत चाहिए इसको भी आज़ा primary set कर देता हूं ओके यह में दो partition बर गई इसके लाव एक partition और बना लेते हैं swap partition की swap partition के लिए कोई भी mount point नहीं होता कि swap असल में use की जाती है RAM के लिए जब हमार पर्सेस RAM के अंदर load हो रहा है तो RAM के इंदर स्पेस नहीं को process load हो सके run हो सके तो कुछ हिसा RAM के अंदर load हो रहा है उसका कुछ MB और बाकि जो remaining MB बचते हैं जो remaining size बचते है वह सारा swap में लोड हो रहा है जिसकी प्रोग्राम वह मर्पस रहा हो जाता है तो इसकी मैं बना देता हूं 0048 तो इसको as a format भी कर देता हूं ठीक है यह पर तीन किसम की partition बनाना चाते है तो बनाए नहीं नहीं बनाना चाते है तो कोई इश्व नहीं बाकि slash boot और slash दोनों compulsory partition है इसके लाव अगर आप rate की partition बनाना जाते है तो आप यहां पर rate भी configure कर सकते हैं LVM बनाना जाते है आप LVM भी यहां पर create कर सकते हैं तो मैंने अभी सिर्फ simple partition create की है उसकी लाव उसके बाद आए हमारे पर network configuration network configuration में device कों से होनी चाहिए मारे पास जो नाम होना चाहिए device को मैं simple रखता हूं ETS0 इसको IP address कहां से मिलना चाहिए तो मैं इसको कहता हूं DACP की वज़ा से तुम इसको IP address भी sign कर दो तो इसको मैं DACP इसके लाव हमारे पास और यह मेरे पास एक machine को पर एक land card होगा अगर मैं दो multiple land card install करना जाता हूं तो मेरे पाद ETS1 आ जाएगा इसको मैं इसको भी कहता हूं DACP की मेंसे IP दे दो तो हो कहेगा ठीक है इसको भी मैं DACP की मेंसे दे दो इसको करता हूं यहां से cancel है इसके लाव हमारे पर different किसम की इंडिकेशन आ गही है कि महरे पर होड़कों कोजी अगर आपने configure करना है तो आप LDAP कंफिगर कर सकते हैं इसके लाव यहां पर LDAP सर्वर का नेम आप दे सकते हैं जिस तरह हमें स्टार्ट के लेक्चेस में पढ़ा था कि LDAP का इंडिकेशन आप यहां पर आ जाएगा च्बाल नेम यहांँ टाल के लुड मंने क्या करना है यहनगी पर हम वर्म का मतलब यह mechanism mode है डिसेबल mod in short service है क्लांग में पर 113 अर यहांप boyar फाटक तो SSH के उपर कि SSH जब भी मेरे पास firewall machine में start हो तो उसमें SSH की service firewall के अंदर already enable हो उसके लावा display configuration है कि मारे पास install ग्राफिकल environment होना चाहिए तो जब on boot fast time agent जो है वो मारे पर disable है या enable है या enable इसको मैं disable ही रहने देता हूँ packages installation package installation यहाँ पर हमार पर list नहीं आ रही package installation is disabled due to the problem downloading packages information कि यहाँ पर हमार पास kickstarter की configuration file है जो हमार पास इसकी गुई है उसमें packages में कोई issues आते हैं जिसकी वैसे packages download नहीं कर पाता complete इसके लागा कुछ pre installation script है यह post installation script है तो मैं इस file को करता हूँ save जब इसको file को save करना है था आप इसको root location के बलकेशन के वपर save कर सकते हैं या किसी cocaine के ओपर भी safe कर सकते हैं, बेकिन save करते को आपने जो file का लाव रखना है .cfg जो भी नाम रखना ड़ो नाम हो गा वो .cfg होना चाहिए शुरूर में आप कुछ भी नाम रख सकते हैं लेकिन .cfg होगी तो मैं यहां पर सेफ करता हूँ और यहां से इसको close यहां पर मैं ls करता हूँ तो यह मेरे पर एक file create होगी है ch.ks.cfg तो यह मेरे पर file create होगी है अगर मैं इसको विम करके दखाता हूँ तो वही सारी information यहां आएगी जो हमारे पास anaconda file के अंदर आई थी तो मैं इसको ks.cfg यही सारी देखें प्लेटफार्म आ गया हमारे पास install OS instead of upgrade इंस्टाल आ गया keyboard layout आ गया root password आ गया system time zone में आ गया system language आ गया firewall नेबल हो गया हमारे पास उसके सार्ट एसेच की service थी वह हमारे पार नेबल आ गयी authentication use कों सी हो रही है ऐसे पांसो बारा installation किसके थरू करने cd-rom के थरू ग्राफिकल आ गया हमारे पास SC Linux enforcing मोर में आ गया हमारे पास network boot protocol जो हमारे पर dhcp है जो network का device name है वो ats0 है system installation के बाद reboot होना चाहिए bootloader मारे पास कौन सी location के उपर होना चाहिए mbr location के ओपर partitions क्यों नहीं सारी clear होनी चाहिए कितनी किसम की मारे पार partition बननी चाहिए slash board जो है वो 500 MB की है उसका जो file system वो xfs है जो slash root है जो slash partition है वो xfs उसके file system है उसका size square 20 GB है इसके लावा जो swap partition है उसका जो file system वो swap ही होता है उसका कोई mount point नहीं होता तो उसके size है वो 2048 MB है इस file को मैं करता हूँ यहां से close अब इस file के लिए एक कीज मिसीं है हमारे पास package installation कि हमने packages कौन कौन से install करने है जहाँ हमारे पास installation हो कि start के थरूँ तो उसमें कौन कौन से package इंस्टाल होने चाहिए वो एक चीज मिस है तो वो उसके लिए आप तरीका कर यह है कि simple तरीका कर यह है इस पैकेजिस को यहां copy करें पैकेजिस से लेकर % end तक परसंटेज पैकेजिस से % end तक आप copy करें और इसको ks.cfg फाइल के अंदर बिल्कुल end पर जाकर paste कर दें ठीक और फाइल को save कर दें यह मारपस ks.cfg की फाइल हमारपस create होगी kickstart installation के लिए मारपस यह फाइल create होगी अब kickstart installation के लिए हमारपस हमने कौन-कौन से media पढ़े थे कौन-कौन से हमारपस network locations होनी चाहिए कौन-कौन से होनी चाहिए हमारपस FTP-NFS यह HTTP यह HTTP-S तो हम use करते है FTP तो मैं इस file को क्या करता हूँ FTP install करने के लिए मैं सबसे पहले vsftpd का package install चाहिए तो मैं चक करता हूँ मेरी मशीन के लिए पकेज इंस्टाल है के नहीं है तो RPM-QA vsftpd तो यह मेरे पकेज इंस्टाल है तो मैं इस file को copy करता हूँ ks.cfg file को copy करता हूँ कहां paste करता हूँ वार FTP pub के अंदर यह मेरे पास copy होगी वार FTP pub के अंदर copy होगी इसके लावा मैं इसको देखता हूँ firewall के अंदर मेरे पास service add FTP की तो list-all तो मेरे पास यहां पर देखें FTP में भी वह service add firewall की FTP की यह मेरे पास and kickstart installation की file create होगी और FTP location के उपर हमार पर चलीगी अब हमने installation करने हैं installation का तरीका कर यह है कि मेरे पास दूसरी machine मैं create करता हूँ virtual machine यहां से इसको new create a custom virtual machine redhead enterprise 7 legacy bios continue continue इसको यहां पर custom settings कर देते हैं ताकि मैं आपको दुखास कुई यहां पर इसको ना मैं रख देता हूँ kickstart तो यहां पर मैंसकी हार्डिस्क में space increase करता थोड़ी सी इसको मैं 40 GB देता हूँ cd-rom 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 मुशीन नेम या आई-पी सर्वर डॉट मैं यहां भी आई-पी देता हूं 172.16.201.254 यहां पर मैंने इसलिक आई-पी दिया है क्योंकि मिले पर जो है वो डीनेस नहीं चाहरा है इटी सी होस्ट में मैंने नाम डिजॉल्वेशन करवाई हुई है तो यहां से नाम पिंग नहीं हो पाएगा इसलिए मैंने यहां पर आई-पी ड्रेस दिया है इसलेश पब पब्लिक फोल्डर पब्लिक फोल्डर के अंदर के आपड़ यह कि क्स.cfg यह इसका पाथ है इस पाथ के पर इंस्टालेशन फाइल पड़ी है जो हमारे पास कोंसी है कि क्स.cfg तो मैं जहां पर इसको एंटर करता हूं तो वह प्रेंड अंडर की तो बिगकर पास स्टालेशन पर साइशन है तो हमारे इसे की बिर समय लेकिन अगारन के इक्दान कर दियुख हार्टॉर्टर को पर कर दो हूँ प्रोपर लैंड सिस्टेम है, लैंड इंवायरमेंट आपके उपास हो और आप हार्डवेर के उपर करें तो वहां पर इंस्टालेशन जो प्रसाइस है वो विदिन मिनिट से इंस्टालेशन इसकी कम्प्लीट हो जेगी कुछ 3-4 मिनिट, 5 मिनिट लगेगी तो आपके पास इंस्टालेशन जो होगी इसकी कम्प्लीट हो जेगी बहुत फास प्रसेसिंग होती है इसकी इसकी इंस्टालेशन की इसकी कम्पेर्ट तो CD-ROM या USB क्योंकि सारा काम हमारे पास लैंड इंवार्मेंट के उपर हो रहा है तो वह मारे पास डिपेंड करता है आपके पास लैंड काड के स्पीड किया है नेटवर्क स्पीड किया है वह सारी यह यूज होगी कि कुश ल्लवल्वार्में अ इसकान आैज़र्क कि यह जब तो यह इंस्टालेशन स्टार्ट होती है इसकी थोज़र टैम स्टार्ट है उसकी रिजन में आप उपता दी है कि विच्वल मशीन के उपर मैं का रहा हूं तो तब तक हम थोज़र आगे देख लेते हैं कि इंस्टाल के किस्टार्ट कि अगर्ट देख यह फाल कंफिगरेशन फाइल वार टेक्स टार्ट अनकोनकाडैस कस दोट सीफजिए इस बेल इंडाहम देख to the root रूट यूजर के हमार पर यह कहां पर होती है हमार पर रूट यूजर की हम ड्रेक्टरी में होती है, supply the file by FTP की इस फाइल को हम supply किसके थूर कर सकते, FTP की थूर और Http की थूर, for accessing the file by installing the operating system, जबने प्रेटिनिक से राई तो हम इस फाइल को किसके थम एकसेस कर सकते अव्य पेथिए के थरह या है एटाने यह के थ्रू जेघता फूल्टू फेच ग्स्टरक इंस्टालेशन जो फ्राइड installation की file को fetch नहीं कर पा रहा है तो issue कि हमार पाव 172.16.2012.254 slash pub slash ks.cfg अच्छा issue आ रहा है उसको पाई रहा है access नहीं कर पा रहा है मैं यहां पर service देखता हूं कि मेरे फ्टी पी सर्विस एनेबल है system ctl status vs ftpd service मेरे running state के अंदर है ip address में देख लाइता हूं 172.16.2012.254 इसके लावा फाइल मैं देख लेता हूं वाके प्लेज होगी ठीक वार ftp pub ks.cfg फाइल भी मारे पक पड़ी है इसके लावा फाइरवाल के अंदर एक दफ़ हम फिर देख लेते हैं लिस्ट डेश आर फाइरवाल के अंदर में पड़ा ftp अलाओ है फाइरवाल के अंदर भी तो वान सेंट रोडर 16 तो 201.254 इंग हो रहा है तो इसको मैं यहां से बंद करता हूं पावर ओफ तो इसकी सैटिंग्स में देख लेते हैं अज़र में इसकी सैटिंग्स का वीम्स का इशू है तो वो वेम्वेर में का रहा है तो उसको को नेटवर्क वगारा का इशू होगा अगर नेटवर्क नहीं इसको प्रोपर मिल रहा है जब आप हार्डवेर के उपर करेंगे तो इसको इस इच्व नहीं आएगा किसी किसम के इस्टालिशन के दुरान तो इसको नेटवर्क तो यहां पर मिलना चाहिए क्योंकि मेरे पर नेटवर्क का इश्व तो कोई नहीं वहीं इंटरफेस है जिसके पर वहां पर आई पी चाहरा है इसी इंटरफेस के उपर यह भी है तो सिट्रों में मेरे पास लगा हुआ है इसके लावर में इसको यहां पर प्रोपर यहां पर एक काम करते हैं सर्विस को सिस्टम सीटियर री स्टार्ट वीस अप्टीपिडी सर्विस को री स्टार्ट कर देते हैं और यहां पर वार एफटीपी पाप के अंदर इसका मैं चेक कर लेता हूं ठीक है वह कॉंटेक्स भी सके ऐसी लिनिक से कॉंटेक्स लेबलिंग भी फिट सही है इसको कि अप्टिक अटमेटिक बूटिंग फिफ्टी सेमन सेकेंस तो मैं इसको स्टाव स्टाव गरता हूं तो तो यहां लिक्तों केस दैस फ्टीप 172.16.201.2 254.254.spub.ks.cfg.cfg तो यहां विद्बार को अंटर करते हैं तो बेगन टू की सुने प्रिस एंटर दा की तू बिगन इंस्टारिशन पोरसेस तो देखते हैं उसके बाद यूम इंस्टाल सिस्टम डेश करफिक डेश की किक स्टार्ट यह इसके प्केज का नाम है and save the file with the name called ks.cfg for kickstart installation and kickstart configuration open the anaconda-ks.cfg file and copy the file's packages line to the ks.cfg file during the installation process. इस सारी चीज़े हमने देख ली थी किसे हमने packages copy किये थे वो और जाके paste कर दिये थे कहां पर हमने ks.cfg file के अब यह देखें उसने automatically इसको ठा लिया है मेरे कास इसको इसने ठा लिया है यह अभी तक दो उसने as it is आगे नहीं गया अभी वहीं पर ही है किक-start installation उसके बाद copy the ks.cfg file from root जहां पर हमने root पर save की हो कहां पर copy करनी है वार FTP pub के अंदर copy करनी है boot up the client machine with centos rhel 7 installation ioc image फिर हमने कोई भी centos का image लगा दो यह rhel 7 का image लगा दो boot up के लिए press the tab button to inject the kickstart configuration file फिर आप को बटन जब आप प्रेस करेंगे तो हमार पस किक-start configuration file के अंदर eject करने के लिए जब command type करेंगे type the command ks is equal to ftp आगे ip address pub pub के अंदर ks.cfg add mention in the below image image मैं यहां पर attach नहीं किया हुआ प्रेस एंटर दा continue with the installation मुझे लगता है इसको अभी तक ip नहीं मिल रहा किसी वैसे इसलिए वह यहां पर time लगा रहा है वहना अब तक यह installation की start हो चुकी होती अच्छा एक काम और करते हैं कि मैं दूसी machine on कर लेता हूँ इसको login करते हैं root से इसको अभी इसी तरह है फाइल नहीं इसको connection नहीं मिल रहा फाइल नहीं मिल रही connect connection जो है वो time out आ रहा है तो देखते हैं इसका तो यह मेरे दूसरी machine इसको पर मेरे फाइल पड़ी हुए आर एडिम आपको दिखा रहता हूँ वार fdp pub के अंदर मेरे पास ks.cfg का फाइल है इसको मैं open करता हूँ इसमें कुछ information है मेरे पाइंस्टाल है keyboard जो है वो layout है passwords का set किया हुए इसका जो time zone है वो अफ्रीका है एम जी अफ्रीका इसका मियर टैम जो system languages की language and is en underscore us है firewall इसमें disable है इसकी आर्थ configuration जो है इसका जो आर्थ information है क्यों सी है सचे पांसो बार है cd-rom है graphical tar installation है इसकी ग्राफिकल है sl in is enforcing mode के अंदर है network boot protocol है वो ETS 0 है system reboot पे है installation के बाद इसका जो bootloader की location है वो MBR है इसमें दो partition बनी हुए है एक SFS की है जो slash boot के उपर mount है slash के उपर mount है sorry 20 GB है और जो slash boot के उपर है वो 500 MB है उसके बाद इसके package installation की जो यह मार पास package installation की file है package installation है कोई कोई हमार पकेज installation होने चाहिए इसकी information है सारी हम इस file को run करते हैं इस machine का IPDES में दखायता हूं इस machine का IPDES 172.16.201.253 तो तो machine को दोबारे reboot करता हूं तो यहां पर मैं लिखता हूं ks is equal to ftp 172.16.201.253 slash pub slash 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 pub slash ks.cfg slash ks.cfg जिसको एंटर करने से पहले मैं एक दफा इस पर चक कर लेता हूं इसकी जो configuration है किदर गेगी मशीन यह एक मशीन है इसके पर मैं system ftp की जो हमार पर status है वो चक कर लेता हूं कि मशीन जिसकी service है वो चल रही है इसकी service जो है running state के अंदर है इसके फाइरवाल के अंदर port check कर लेता हूं firewall-cmd is equal to list-all तो यह मैं FTP के अंदर FTP भी अला हूँ है तो यहां वे मैं इसको enter करता हूं one center door.16.201253 slash pub slash ks.cfg यह स्टार्ट होगी इसकी installation तो उसने इसको IP पिक कर लिया उस मशीन के साथ का क्या इशू था वो उस मशीन पे IP क्यों नहीं पिक कर रहा था ठीक है, automatically देखें यहां पर सारी उसने हमसे उसने कुछ नहीं पूछा क्या करना है, कौन कौन से partition create करना है कौन सा time zone set करना है, जो हमने इसको फाइल के अंदर दिया तो नहीं time zone सारा set कर दिया, user नहीं password यहां पर set कर दिया, सब कुछ यह आप उसने installation शूरू कर दिया, package installation करना शूरू कर दिया, 1249 जो इंस्टाल कर रहा है, जब इंस्टालेशन हो जाएगी तब हमार रपाए वह complete machine भी मार रपास चाल जाएगी तो मैं आपको pass कर नहीं है, आप मैं जारा installation हो जाएगी एक दफा फिर एक दफा installation हो जाएगी तो फिर हम आते हैं तो इतनी देर तक यह अब यह देखें इस इंस्टालेशन की complete हो गही है, इसकी जो पैकेजी वह रहा है वो सारे इंस्टाल हो गया है, अब इसका पोस्ट इंस्टालेशन स्क्रेप्ट जो है वो परफॉर्म हो रहा है, रन हो रहा है अब इसकी नच्टालेशन की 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 न इसको मैं आप डाउन करता हूं, कनेक्शन, मैं डाउन, इसको मैं दो बाड़ा इसको मैं अप करता हूं, इसको मैं अप हो गया, इसको मैं इसको मैं दोबारा में जप्रिंग करके जगते हों, एक डोट 16, डोट 20, 1, डोट 253, यह मेरी व्याय मेरी अप टींग हो रही है, फीक हो गया है यह मेरी पाल जरेट इसको जनरेटिंग इनट FS रहम इसकी अप जनरेट हो रही है, फ़र निशिस्टम की तो मैं एक ट्राइब होर करते हैं, मश्यन व्याजिव यह आप दोबारार new, custom, kickstart, one, save, शुरो में टैज करते हैं, इसका लावा हाद इसकी स्क्रेस इंप्रीस कर लेता हूँ, कर लाता हूँ, के सब्सक्राइब, स्क्राइब, शुरु, क्या लाता हूँ, शुसको एंटर करते हैं, तो जो इस्टालिशन होगी यह देखें इस्टालिशन होकर मेरे पर मशीन बूट हो गई है अब मुझे से पूछता है वेलकम तो यहां पर देख लेते हैं यहां पर इसको स्टार्ट वी मशीन के नहीं अभी तब वह इशी में है इसको करता हूं मैं यहां से इंग्लिश है इंग्लिश प्रापिक्श्ट आ Allएइव फूर इसको स्थी एऽ स्टन वैंग罟 आ इंग्लिश पर इंग्लिश। इसकaufenने उसको अली जुजनेम इसको अली इसको नेस्त इसका पास्लोड रेड है रेड है कि यहां गये पास ठीक हो गया next continue यह मेरे पर सारी installation है इसकी तो यह अभी तक आई पी नहीं मिल रहा है इसकी issue यह है कि मेरे पर जो नेट्रो कार्ड है इस machine के उपर जो मेरे पर 152 वाला है 172.16.201.25 और इसकी जो land communication है वो इसमें थोड़ा सा issue आता है आ रहा है कि वो अपस में यह IP को पिंग नहीं कर पा रहा है वो इस IP को access नहीं कर पा रहा है सेम जिस तरह भी हमने सारा इस machine के उपर किया तो इस machine के उपर मैंने जो मेरे पर यह client machine तो इसके उपर मैंने सारा ready करके रखा हुआ था तो सिर्फ हमने script change किया है IP change किया 254 किया 253 हमने यूज किया है सारा सारा तरीके कार हुई है same to same के वो जो command line थी मेरे पर जो command थी system dash config dash kickstart उसी के थरूब मैंने सारी installation की है सारी us औगारा इसका passwords का set यहीं से कर किया इसका बाद installation method, boot loaders की configuration, system partition information, network configuration, authentication, firewall enable, disable सारी यहां से इसके बाद फिर file को वापस save करके ks.cfg में यहां पर root pub के अंदर folder के अंदर copy कर दिया और machine को on boot time के उपर किस तरह हमने पात दिया का ks.cfg file का ks is equal to ftp slash ip address slash pub slash ks.cfg तो यहां पर आता हूं मैं जो मैंने kickstart installation के तुरू हमने की है तो यहां पर मैं सीडो सोड़ी सुच रूट यहां पर रूट का password तो मैं रूट से login हो गया तो मैं रूट के next web में आता हूं उसके home directory में आता हूं तो यहां पर मेरे पास देखें के एना कॉंडा की file मेरे पड़ी एस एना कॉंडा file को मैं open करता हूं तो यह वही सारी information है जो अभी हमने इसको enable जो हमने इसको दी थी किस्टालेशन को दिरान के किक्स्टान इस्टालेशन को दिरान जो जो इसको दी थी वह सारी सारी इसने information किया है वही सारी file के अंदर इसको enable कर दिया है तो मैं यहां पर इफकर करकर दखाता हूं तो यह मेरे पास जिसको आटोमेटिक इसको जिसको में नाम रखा थे एटिये जीरो वह सारा के सारुने यहां पर आई-पी कर दिया यह सारी information थी यह था हमार पास kickstart installation की सरह की जाती है exam के अंदर से कुछ कोई भी हमार पर question नहीं आएगा ना आपको दिया जाएगा कि आपने kickstart installation करना ही है तो हमने किया kickstart installation का तो हमारे पास RSCS सब्सक्राइब करना है हम प्रोपर उस तरह की ग्लैब बनाएंगे अपनी मिशीन के अंदर ही मैं यह जिसरा मेरे पास कंप्लीट होगी हमने इसका एक चैप्लीट कर लिया और यह मेरे पास यह फाइनल लेक्चर था पर यह मशीन है सर्वर की इसके ओपर ही मैं केवियम इंस्टाल करूंगा इस के अंदर हम डिफरेंट मिशीन बनाएंगे फिर उस मिशीन के अदर डिफ जैम के वालते जो जो exam माता है वो exam में किस स्ना की स्वाल ऐते हैं वह क्षैम next time सोल्फ करेंगे मैं आपके साथ साथ कुछ sample question जो होंगे वह शेयर कर दूंगा आप साथो मेंét ग्रक्टिस कीजिएगा और इसके लावभी जितने ह proposed topics हैं जो हमने cover किए है पड़ें looking topics की तेरा त्यारी कीजिएगा और यह इता दूंगा कौन कौन से चैप्टर से क्वेस्चन आता है कौन कौन से चैप्टर से नहीं आता तो तब तक लिए आपना ख्यार रखिएगा ठैंक यू अला आफिस